Hello everyone, this is NISHA RAPUT and welcome you all on NR CLASSES. ये हमारी हरियाणा जीके की आज सेकंड क्लास है। इससे पहले फर्स्ट पार्ट इसका जा चुका है। टारगेट हमने हरियाणा पुलिस को रखा है, लेकिन ये जि, जितनी भी क्लासेस रहेगी हरियाणा को कोई भी एग्ज़ाम उसमें आपकी हेल्प करेगी। सिलेक्टेड क्वेश्चन हमने रखे हैं और सीरीज़ 5000 प्लस क्वेश्चन की हमने रखी है। विद पीडीएफ आपके लिए ये वीडियो आई है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इनकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। अगर आप NR CLASSES को व्हाट्सएप पे ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप मैसेज करें। ये व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि अच्छी से अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाए। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मकबरा जो दक्षिण एशिया में प्रथम महिला स्मारक है कैथल हरियाणा में है। मीन्स किसका मकबरा कैथल हरियाणा में है? ऑप्शन रानी पद्मिनी, रजिया सुल्तान, नूरजहां, उक्त में से कोई नहीं। तो आप इसके सही आंसर अपने आंसर कमेंट्स बॉक्स में राइट कर सकते हैं। हर क्लास में हर वीडियो में टोटल 25 क्वेश्चन रहेंगे और टारगेटेड क्वेश्चन हमने रखे हैं जो किसी भी एग्जाम में आपकी हेल्प करेंगे, जो 10 सालों से आते रहे हैं और आएंगे। ये क्वेश्चन भी 2000 हरियाणा का एसआई पुलिस में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसका सही आंसर होगा option number B, Razia Sultan. Next question, Haryana में सनातन धर्म के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है दीनदयाल शर्मा, हरगोलाल शर्मा, लाल सोहनलाल शर्मा, नेकीराम शर्मा। तो इसका सही आंसर होगा option number A, Deendayal Sharma. Next question, Rasmangal Tirth कहाँ स्थित है? ऑप्शंस कैथल, भिवानी, फतेहाबाद, रोहतक। नाम है रसमंगल तीर्थ, ये एक तीर्थ है, ये कहाँ पे स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कैथल। जो रसमंगल तीर्थ है ये कैथल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने मुकदमा ए शेर और शायरी को लिखा है? ऑप्शन है सर सैयद अहमद खां, ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली, इस्लाम उल निशा, मिर्ज़ा गालिब। सही आंसर देखिए, मुकदमा ए शेर और शायरी को जिसने लिखा है तो इसका सही आंसर होगा option number B, Khwaja Altaf Hussain Hali. सही आंसर ऑप्शन नंबर बी रहेगा। आप अपने आंसर कमेंट्स बॉक्स में राइट कर सकते हैं और आपकी कितनी तैयारी है आप अपने आप को इवेल्युएट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न वर्तमान भारतीय क्रिकेटरों में से किसने एक बार अंडर 16 भारतीय शतरंज टीम में हिस्सा लिया था? ऑप्शन है जयंत यादव, मोहित शर्मा, अमित मिश्रा, युजवेंद्र चहल।
बात है भारतीय क्रिकेटर की, लेकिन अंडर 16 भारतीय शतरंज टीम में हिस्सा लिया था, तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी युजवेंद्र चहल। ये क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करेंगे, अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो आप इनका आंसर कर सकते हैं, आपकी रिवीजन हो जाएगी। डेली एक वीडियो आएगी NR CLASSES पे जो आपकी हेल्प करेगी। वर्ष 1864 में जींद राज्य के शासक के विरुद्ध किसने विद्रोह का नेतृत्व किया था? ऑप्शंस अमर अली खान, हाकिम कासिम अली, सूबा वजारी खान। सही आंसर देखिए, इसका सही आंसर होगा option number B Hakim Qasim Ali. Next question, Haryana में सोहना कार रैली किस वर्ष में शुरू की गई थी? ये एक रैली है और इसका नाम है सोहना कार रैली। ये किस वर्ष शुरू की गई थी और ये 2017 में पुलिस के एग्ज़ाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट्स बॉक्स में कर सकते हैं। 1960, 1964, 1968, 1972। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1964 में ये शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में जन्मी रितु रानी किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व करती है? नाम है रितु रानी, हरियाणा की बेटी है, किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व करती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, क्रिकेट, हॉकी, टेनिस, बैडमिंटन। तो आप सब जानते ही हैं रितु रानी को, ये हॉकी का क्या करती है, प्रतिनिधित्व करती है भारत की तरफ से। ये एक हॉकी प्लेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नादिर शाह ने नादिर शाह ने करनाल के युद्ध में साहित्यिक कृत्यों के लिए रेवाड़ी के किस राव की प्रशंसा की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है बालकृष्ण, भवानी सिंह, गुजरमल, नंदराम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके लिए रहेगा, तो इसका सही आंसर होगा option number A Balkrishna. Question ध्यान से देखिए, नादिर शाह ने करनाल के जो युद्ध हुए थे उसमें जो साहसिक कृत्य थी उसके लिए रेवाड़ी के किस राव की प्रशंसा की थी? तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, Balkrishna. Next question, total 25 questions रहेंगे। हरियाणा का अकेला जिला जिसकी सीमाएं अन्य राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से नहीं लगती। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। ऑप्शन सोनीपत, रोहतक, सिरसा, जींद। तो रोहतक एक ऐसा जिला है जिसकी सीमाएं ना तो किसी राज्य के साथ लगती है और ना ही किसी केंद्र शासित प्रदेश के साथ लगती है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। आप अपने आप को असेस इवेल्युएट कीजिए, आपको कितने सही कर पाते हैं और फिर कमेंट्स बॉक्स में आप आंसर कर सकते हैं आपके कितने सही रहे हैं।
अल्हाड़ बीकानेरी निम्नलिखित अल्हाड़ बीकानेरी खालिस्तान के जाने माने हिंदी और उर्दू कवि हैं। ऑप्शन है श्रृंगार रस, हास्य रस, शांत रस, उक्त में से कोई नहीं। बात हो रही है अल्हाड़ बीकानेरी, कई बार ये भी पूछा जाता है ये क्या है, तो ये हिंदी और उर्दू कवि हैं। सही आंसर होगा ये हास्य रव के उर्दू और हिंदी कवि हैं, तो हास्य रस सही है। अल्हाड़ बीकानेरी हास्य रस, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश देश का वेब पोर्टल आधारित केंद्रीकृत सार्वजनिक शिकायत निवारण और निगरानी प्रणाली शुरू करने वाला राज्य। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, पंजाब, हरियाणा। सही आंसर देखिए, तो बात हो रही है हरियाणा जीके की, तो इसका सही आंसर भी हरियाणा ही रहेगा। देश का वेब पोर्टल आधारित केंद्रीकृत सार्वजनिक शिकायत निवारण और निगरानी प्रणाली शुरू करने वाला राज्य हरियाणा है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश हरियाणा की पहली अक्षेत्रीय पार्टी थी। जो हरियाणा की पहली अक्षेत्रीय पार्टी थी उसका क्या नाम था? हरियाणा जनहित कांग्रेस, जनता दल, Vishal Haryana party, Indian national Lokdal. तो सही आंसर देखिए, इसका सही आंसर होगा Vishal Haryana party. Option number C यहाँ पर बिल्कुल सही है। विशाल हरियाणा पार्टी हरियाणा की पहली अक्षेत्रीय पार्टी थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन हरियाणा केसरी के नाम से प्रसिद्ध है? पंडित नेकीराम शर्मा, देवीलाल, बंसीलाल, पंडित भगवत दयाल शर्मा। इजी क्वेश्चन है बट एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो जो हरियाणा केसरी के नाम से प्रसिद्ध हैं वो हैं Pandit Nekiram Nekiram Sharma. Option number A यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश नृत्य दुल्हे द्वारा दुल्हन को लाने की प्रतीक्षा के दौरान किया जाता है। धमाल, रासलीला, गुगा, खोड़िया। कौन सा नृत्य है जो दुल्हे द्वारा दुल्हन को लाने की प्रतीक्षा के दौरान किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है, खोड़िया नृत्य। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है, खोड़िया नृत्य दुल्हे के द्वारा दुल्हन को लाने की प्रतीक्षा के दौरान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश वर्धन वंश का संस्थापक था। ऑप्शंस हर्षवर्धन, विष्णुवर्धन, पुंडवर्धन, पुष्पभूति। तो वर्धन वंश का संस्थापक कौन था? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पुष्पभूति। भूति यहाँ पे पुष्यभूति सही आंसर रहेगा option number D. Next question, सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय कला मेला एक रंग बिरंगा पारंपरिक भारत की कला उत्सव प्रत्येक वर्ष किस महीने में होता है? ऑप्शंस जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। आपको पता है सूरजकुंड का मेला है, रंग बिरंगा पारंपरिक भारत की कला है जो हर साल होता है, वो किस महीने में आयोजित किया जाता है? तो आप सबको पता है ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा, सूरजकुंड का मेला फरवरी के माह में लगता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने नारनौल में एक महल बनवाया जो मुगल बादशाह शाहजहां का दीवान था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बीरबल, राय मुकुंददास, राय माधवदास, उक्त में से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर होगा राय माधवदास। राय माधवदास ने नारनौल में एक महल बनाया था जो मुगल बादशाह शाहजहां का दीवान था। लास्ट के वीडियो के लास्ट में आप कितने सही आंसर कर पाते हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर आंसर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरदास ने महान संत डैश की शिक्षाओं से प्रेरणा ली ऐसा माना जाता है। जो सूरदास कवि थे इन्होंने महान संत की डैश की शिक्षाओं से प्रेरणा ली थी। किसकी शिक्षाओं से प्रेरणा ली थी? क्वेश्चन ये है। रामदास, हरिदास, चैतन्य, वल्लभाचार्य। तो सही आंसर होगा वल्लभाचार्य। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। ऐसा माना जाता है कि जो हमारे सूरदास हैं इन्होंने महान संत वल्लभाचार्य की शिक्षाओं से क्या ली थी? प्रेरणा ली थी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडित जसराज का संगीत निम्नलिखित में से किस घराने से संबंधित है? ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आते। अगर आप हरियाणा का किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं तो आप उन्हीं क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए जो बार-बार आते हैं, और अगर आपको अच्छे से करना है तो इससे बढ़िया होगा आप साथ में करंट को करें। करंट से बहुत सारे six seven question Haryana GK में आते हैं, तो आप सिक्स करंट को डेली पढ़िए। आप NRCLASSES पे भी आपको करंट अफेयर मिल जाएगी, डेली नहीं तो आपको वीकली और पूरे महीने के करंट अफेयर मिल जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप करंट के साथ जुड़िए और जो 10 सालों से पीछे आए हुए क्वेश्चन है वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं आते, बहुत डिटेल में करते हैं लेकिन सिंपल क्वेश्चन आते हैं और हरियाणा करंट भी आती है। ऑप्शन है किराना, आगरा, ग्वालियर, मेवाती। तो जो पंडित जसराज का संगीत है ये मेवाती घराने से बिलोंग करता है, संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा। अपनी रीजनिंग और मैथ को तेज़ कीजिए अगर आपको एग्ज़ाम।
लेकिन हरियाणा के एग्जाम में 25 मार्क्स की हरियाणा जीके आती है, तो ये काफ़ी स्कोरिंग है, आपको पढ़ना चाहिए। 1966 में पंजाब पुनर्आयोजन अधिनियम ने पंजाब को विभाजित किया और क्षेत्र को उस समय की केंद्र शासित प्रदेश डैश को हस्तांतरित किया। ऑप्शन है हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, पंजाब। तो इसका सही आंसर होगा option number D, Himachal Pradesh. Next question, video के लास्ट में ज़रूर बताइए आप कितने सही कर पाते हैं। साहिबी नदी वैदिक काल में डैश कहलाती थी। ऑप्शन है कर्णवती, कुमुदवती, सरस्वती एंड दृषद्वती। तो सही आंसर कीजिए, जो साहिबी नदी है वैदिक काल में किस नाम से जानी जाती थी? तो ऑप्शन नंबर है डी, इसका सही आंसर है दृषद्वती, सही आंसर है option number D. Next question, Pritam Rani Siwach निम्नलिखित में से किस खेल के साथ जुड़ी हुई है? प्रीतम रानी सिवाच आपने नाम सुना है, क्रिकेट, हॉकी, बैडमिंटन, मुक्केबाजी। तो आप सबको पता ही है प्रीतम रानी सिवाच हॉकी खेल के साथ क्या है, जुड़ी हुई है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में राष्ट्रपति शासन पहली बार किस वर्ष लगाया गया था? उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सतासठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पिचहत्तर। तो जो पहला राष्ट्रपति शासन हरियाणा में लगा था वो लगा था उन्नीस सौ सतासठ में। 1967 में राष्ट्रपति शासन पहली बार लगा था हरियाणा में। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी रहेगा। लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास इस वीडियो का, 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के संदर्भ में राज्यों में हरियाणा का कौन सा स्थान है? बात हो रही है 2011 की जनगणना, उसके अनुसार जनसंख्या के संदर्भ में हरियाणा का कौन सा स्थान था? पहला, दसवां, अठारहवां और सताईसवां। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अठारहवां स्थान था हरियाणा का। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये थी आज की क्लास और हमने बहुत ही जल्दी 25 क्वेश्चन को डिस्कस किया है। आज के ये 25 क्वेश्चन आपके हो चुके हैं। आप कितने सही कर पाए वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में आंसर जरूर कीजिए। Thank you so much, bye.